आज से बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू हो रहा है। आपको बता दें कि देश में 15 से 18 साल के 8 करोड़ बच्चे हैं, जबकि करीब साढ़े छह करोड़ स्कूली बच्चे हैं। ऐसे में कोविन ऐप पर अब तक 15 से 18 साल के 8 लाख बच्चों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। मतलब अभी रजिस्ट्रेशन करीब एक फीसदी बच्चों का ही हुआ है। ऐसे में नौवीं और दसवीं में तीन दशमलव आठ पाँच करोड़ बच्चे हैं, ग्यारहवीं और बारहवीं में दो दशमलव छह करोड़ बच्चे हैं। साथ ही आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए नए दिशा निर्देशों के अनुसार 15 से 18 साल के बच्चों के लिए केवल कोवैक्सीन ही उनको दी जाएगी। ऐसे में देश की वयस्क आबादी को कोवैक्सीन के अलावा कोविशील्ड और स्पुतनिक वी टीके लगाए जा चुके हैं। बच्चों के वैक्सीनेशन के लिए दिल्ली में 160 सेंटर चिन्हित किए गए हैं। दिल्ली सरकार के दिल्ली स्टेट हेल्थ मिशन के लिस्ट भी जारी की है। ज्यादातर वैक्सीनेशन सेंटर वही हैं जहां पहले से ही कोवैक्सीन के डोज लगाए जा रहे थे। साथ ही सबसे ज्यादा 21 वैक्सीनेशन सेंटर्स साउथ वेस्ट जिले में रखे गए हैं। स्कूलों में वैक्सीनेशन सेंटर बनाए गए हैं और इसके लिए खास प्रोटोकॉल भी तैयार किए गए हैं। साथ ही आपको बता दें कि देश के हर राज्य में वैक्सीनेशन का ये नया मैराथन अब शुरू हो चुका है और राज्यों ने पूरे हौसले के साथ बड़े-बड़े लक्ष्य रखे हैं। तो किन राज्यों ने किस तरह से अपने लक्ष्य रखे हैं ये आपको बता देते हैं। तो ऐसे में मध्य प्रदेश में करीब 36 लाख स्कूली बच्चे हैं जिन्हें आज से टीका लगना शुरू हो जाएगा। ऐसे में पहले ही दिन इस उम्र के कई लाख बच्चे टीका लगवाएंगे, ये लक्ष्य रखा गया है। साथ ही आपको बता दें स्कूली बच्चों के बाद और बच्चों को भी टीका लगाया जाएगा। इसके अलावा गुजरात की बात की जाए तो गुजरात सरकार ने 15 से 18 साल की उम्र के 36 लाख बच्चों को टीका लगाने का ये विशेष अभियान शुरू कर दिया है। साथ ही एक बड़ा लक्ष्य रखा है कि जल्द से जल्द बच्चों को ज्यादा से ज्यादा टीका लगाया जा सके। इसके अलावा असम की बात की जाए तो 7 दिनों के अंदर कोवैक्सीन की पहली खुराक देने का वहां पर लक्ष्य रखा गया है। साथ ही आपको बता दें कि राज्य प्रशासन का लक्ष्य है कि फरवरी तक पूर्ण टीकाकरण हो जाए। फरवरी के अंत तक इस इन सभी उम्र के बच्चों को टीका लग जाना चाहिए। अगर मुंबई की बात करें तो मुंबई में पर्यावरण मंत्री ने कहा है कि कोविड जो सेंटर्स हैं उनका उद्घाटन करेंगे और आपको बता दें कि मुंबई में कुल 9 कोविड टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन की सुविधा भी वहां पर रखी जाएगी। तो ऐसे में आज कहीं ना कहीं ये बड़ी एक ड्राइव टीकाकरण की फिर से शुरू हो रही है, क्योंकि 15 से 18 साल की उम्र के बच्चों का टीकाकरण आज से शुरू हो गया है।